पूछना चाहते हैं कि JDU का बीजेपी में विलय कब होने जा रहा है?
यथाशीघ्र जनता दल यू का विलय होगा आरजेडी में।
अरे गिरिराज सिंह को छोड़िए ना, गिरिराज सिंह का अपना टीआरपी रहता है।
वो तो बिल्कुल शरणम गच्छामि हो चुके तो उसका तो बचता क्या है?
तो इससे तो बेहतर है कि नीतीश कुमार पार्टी का बोरिया बस्तर समेट करके भारतीय जनता पार्टी में मिल जाए।
आप अगर कहिए तो मैं एफिडेविट करने के लिए तैयार हूँ या रजिस्ट्री करने के लिए तैयार हूँ कि आज न कल दोनों पार्टी का मर्जर होगा।
एक खबर मीडिया में फिर से फैल रही है, बढ़ रही है, खास करके जब अखिलेश प्रसाद सिंह कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष ने ये बयान दिया, उन्होंने तो जाकर के गिन लिया कि अब तक चौदह बार नीतीश कुमार पिछले जब से वो गए हैं एनडीए के साथ तब से बोल चुके हैं, सफाई दे चुके हैं कि हम वापस नहीं जाएंगे। और अगर नीतीश कुमार बार बार किसी चीज़ का सफाई दे रहे हैं, इसका मतलब समझ जाइए कि उल्टा होने वाला है।
सफाई तो एक आध बार होता है, दो बार होता है, तीन बार होता है, लेकिन चौदह बार नहीं होता है। और जब जब मुख्यमंत्री जी इस तरह का बात करते हैं तो इसका मतलब लगता है कि फिर कहीं जाने वाले हैं।
तो ये मीडिया में फिर से खबर बना रही है, लेकिन हम आज आपको न्यूज़ हंटर पर वो काउंटिंग करने के लिए नहीं आए हैं कि चौदह बार बोले हैं या चौबीस बार बोले हैं, बल्कि एक और खबर, जब महागठबंधन में नीतीश कुमार हुआ करते थे, JDU महागठबंधन के साथ आरजेडी के साथ हुआ करती थी, तब ये खबर खूब चलती थी और इससे ज़्यादा चलती थी कि कितने बार बोले हो कि बीजेपी के साथ गए हैं, अब दोबारा नहीं जाएंगे। और वो खबर ये होती थी कि JDU का आरजेडी के साथ कब किस समय विलय होने वाला है, और उसमें कोई एक नेता नहीं है, टॉप से लेकर के बीजेपी के जो top brand Hindu king Giriraj Singh से लेकर के पढ़े लिखे व्यक्तित्व वाले सुशील मोदी से लेकर के हर कोई एक छोटा कार्यकर्ता तक ये बोलते रहता था कि आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों। इवन मीडिया में, इंटरनेशनल मीडिया तक इसको गार्जियन जैसे न्यूज़ इसको कवर कर रही थी। और कुछ जैसे प्रिंट वगैरह में तो ऐसे आर्टिकल आपको मिल जाएंगे जैसे लगता है कि सब कुछ तय हो गया है। यहाँ तक सोशल मीडिया पे फैल गया था कि मर्ज होने के बाद ये होगा झंडा, ये होगा सिंबल, ये होगा रंग, कलर, सब कुछ तय कर लिया था मीडिया ने, सोशल मीडिया ने सब कुछ अपने बैठ करके। तो हमने सोचा क्यों ना न्यूज़ हंटर पर हम आपके लिए वो सारे इंसिडेंट लेके आए हैं और वो सारे आ, लोगों को फिर से रिवाइव करें, मेमोराइज करें कि कब किसने क्या बोला था आरजेडी और JDU के विलय के बारे में पिछले दो सालों के दौरान। दो साल से ज़्यादा ही हो गए, 2022 से ही ये खबर चल रही है, लगभग दो साल से ज़्यादा हो गए हैं। तो एक एक करके हम आपको बताते हैं कि कब किसने क्या बोला था। नीतीश कुमार, जिनको पलटू राम कहा गया था, यही अपोजिशन के द्वारा, यही आरजेडी के द्वारा, यही महागठबंधन के लोगों के द्वारा, यही इंडिया अलायंस के लोगों के द्वारा, आज वही इंडिया अलायंस के लोग इंतजार करते हैं कि आ जाइए ना जल्दी, इधर फिर से वापस आ जाइए। अभी अभी ग्यारह अक्टूबर को जेपी के कार्यक्रम में जब नहीं होने दिया गया था, यूपी में कुछ भगदड़ वहाँ पे हुई थी, अखिलेश यादव को नहीं जाने दिया गया था जेपी के माल्यार्पण माल्यार्पण करने के लिए, तब उन्होंने बयान दिया था कि छोड़ दीजिए एनडीए, आ जाइए यहाँ पे, देखिए आपके जेपी को किस तरह से ट्रीट कर रहा है बीजेपी। तो अब वही पलटू राम को वापस सब लोग इंतजार में रहते हैं कि अब वापस आ जाइए, अब भी बैड कनोटेशन रहा नहीं पलटू राम के साथ है। और यहाँ तक हो गया था, अभी तो सितंबर में अक्टूबर ग्यारह अक्टूबर को अखिलेश यादव को ये बयान आया और पाँच सितंबर सितंबर के सेकेंड वीक में ये एक वीडियो पुराना वायरल हो गया था जिसमें नीतीश कुमार जब बीजेपी छोड़ करके महागठबंधन में जा रहे थे तब मीडिया वाले को एक खबर, एक बाइट दिया था कि अब हमारे पार्टी में लोग नहीं रहना चाहते हैं इंडिया के साथ, इसलिए हम छोड़ने वाले हैं। और उसको ऐसे खबर बना के दिया परोसा जा रहा था सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी के ऊपर कि ये नया रिसेंट लेटेस्ट स्टेटमेंट है नीतीश कुमार का, यानी कि फिर से पलटी मारने वाले हैं। तो इस तक, इस लेवल तक जाता है ये वायरल। तो ये छोड़िए, अब इस पे आते हैं कि मर्जर का क्या हुआ। तो मर्जर का ये हुआ कि 16 जनवरी 2019 को कहते हैं पहली बार किसी ने मर्जर के बारे में बात किया था। उस समय 16 जनवरी 2019 को उदय नारायण चौधरी जी ने और उसके बाद फिर 9 दिसंबर 2019 को शिवानंद तिवारी जी ने ये बोला था, ऑन रिकॉर्ड बोला था कि JDU का मर्जर हो जाएगा बीजेपी में, जो 2022 में चलेगा खबर, वो चलेगा आरजेडी के साथ मर्जर, लेकिन 2019 में जब खबर चल रही थी तब कहा जा रहा था कि ये बीजेपी में मर्जर होगा। हालांकि स्टेटमेंट बाद में आया है ये, नीतीश कुमार ने 8 अक्टूबर 2022 को एक बयान दिया था मीडिया वाले को कि प्रशांत किशोर ने उनको सजेस्ट किया था कि आप मर्ज कर दीजिए अपनी पार्टी JDU को कांग्रेस के साथ। और ये कब किया था? 2018 के आसपास। उन्होंने कहा 2022 में स्टेटमेंट दे रहे हैं, कह रहे हैं चार साल पहले, जिसका मतलब 2018 में, यानी कि पहली बार शायद प्रशांत किशोर ही हैं जिन्होंने पब्लिकली ना सही लेकिन अंदर से, अगर नीतीश कुमार सही बोल रहे हैं तो उनको सजेशन दिया था कि JDU को मर्ज कर दीजिए। और उसमें मर्ज करने के बाद चल रहा था किसके साथ? तो
आ एक बार बीच में वो बोलता है, हमको बीच में आकर के कह रहा था कि अपना पार्टी को कांग्रेस पार्टी में मर्ज कर दीजिए। हमके भला हम कांग्रेस पार्टी में मर्ज करेंगे, बहुत पहले, आज से चार पांच चार साल पहले आकर के कह रहा था।
कांग्रेस के साथ, उसके बाद बीजेपी के साथ, और उसके बाद फिर हालांकि प्रशांत किशोर को भी आप झूठ नहीं बोल सकते हैं, प्रशांत किशोर के इस नीतीश कुमार के इस दावे को, क्योंकि प्रशांत किशोर खुद अपने शब्दों में उन्होंने 22 नवंबर 2023 को ये साफ साफ है, ये उन्होंने स्टेटमेंट दिया था और उनका सीधा लाइन है, I had predicted that BJP would not get 100 seat in West Bengal election and now I am predicting the dissolution of JDU which is bound to come true. यानी कि इनका कहने का मतलब है कि मैंने कहा था कि वेस्ट बंगाल में बीजेपी को 100 सीट्स नहीं आएगी और नहीं आई क्योंकि 77 पर अटक गई थी। और अब मैं दोबारा भविष्यवाणी कर रहा हूं कि 2024 के इलेक्शन के बाद, लोकसभा के इलेक्शन के बाद JDU खत्म हो जाएगी, बीजेपी में मर्ज हो जाएगी, ये आरजेडी में मर्ज हो जाएगी, क्योंकि ये 22 नवंबर 2023 को ये बयान दे रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि आ, हवे में स्टेटमेंट दे रहे थे नीतीश कुमार, तो वो एक अलग बात है। अब ऐसे बहुत सारे और भी इंसिडेंट मिल जाएंगे। उदाहरण के लिए 18 अगस्त 2022 को आरसीपी सिंह जब उन्होंने JDU को छोड़ा था, तब उन्होंने कहा था कि अब तो आरजेडी में विलय होना तय है, और उन्होंने बयान दिया था अब तो शरणम गच्छामि हो गए, अब कुछ बचा थोड़ी नहीं है नीतीश कुमार के पास, JDU के पास, वो तो खत्म हो चुकी है। उसी समय उन्होंने किया था। अब क्या बचा हुआ है नीतीश कुमार के पास, ये आप खुद सोचिए आज के डेट में कहाँ पे है वो। उसके बाद फिर 5 नवंबर 2022 को सुशील मोदी जी ने खुद ये कहा था, और उन्होंने यहाँ तक बोल दिया था कि मैं एफिडेविट लिखने के लिए तैयार हूँ, मैं रजिस्ट्री करने के लिए तैयार हूँ कि विलय या विलीन, या तो विलय होगा JDU का आरजेडी के साथ या JDU विलीन हो जाएगी। ये दो साल पहले का स्टेटमेंट है, ये मोदी जी का स्टेटमेंट, सुशील मोदी जी का अब तो नहीं रहे वो, लेकिन 5 नवंबर 2022 को यानी कि पूरे के पूरे दो साल से ऊपर हो गया है, अभी तक ना तो विलीन हुई है JDU और ना ही विलय हुआ है। पंचतत्व में विलीन जरूर हो गए हैं सुशील मोदी जी। और फिर उसके बाद फिर उपेंद्र कुशवाहा जी ने उपेंद्र कुशवाहा जी ने जुलाई 2023 में कहा था कि अब तो खत्म हो गई पार्टी, अब तो कुछ बचा नहीं है इनके पास, अब तो इनका विलय होना तय है। हालांकि यही उपेंद्र कुशवाहा दिसंबर 2022 में जब ये चर्चा खूब चल रही थी कि आरजेडी के साथ विलय हो जाएगा JDU का, तब उन्होंने इसका विरोध किया था। कहता है पागल वागल हो गए हैं, कोई पार्टी जो है आत्महत्या करेगी ऐसे विलय करा करके, ऐसे नहीं होता, बहुत मेहनत से पार्टी हमने खड़ा किया है। उसके बाद फिर 1 अक्टूबर 2023 को सुशील मोदी जी ने दोबारा स्टेटमेंट दिया था कि विलय होना तय है। सबसे ज्यादा जो मीडिया में खबर इस विलय को लेकर के फैली थी या मीडिया में जगह बनाया था, वो जगह बनाया था गिरिराज सिंह का स्टेटमेंट है, जब उन्होंने 23 दिसंबर 2023 को कहा था कि ये अब विलय होना तय है, सब कुछ तय हो गया। और उसी टाइम पे बहुत खबरें छप रही थी, बहुत खबरें चल रही थी मीडिया में। यहाँ तक छप गया था कि झंडे के बीच में जो है चक्र होगा, जो पहले समता पार्टी, मसाल और ये सब सब पहले हुआ करता था, जैसे चक्र वैसे ही रहेगा, इस तरह का चीज़ें यहाँ तक हो गया था। और ये सब कुछ, ये पूरा का पूरा मजमा जो क्रिएट हुआ था 2022 में, हालांकि शिवानंद तिवारी पहले बीजेपी के साथ जाने का, प्रशांत किशोर का 2018 में बात हो रही थी कांग्रेस के साथ मर्ज करने का, लेकिन ये पूरा का पूरा मजमा जो क्रिएट हुआ था कि JDU खत्म होने वाली है, JDU मर्ज, विलय या विलीन होने वाली है, ये शुरुआत हुआ था अक्टूबर 2022 में, जब आरजेडी का राष्ट्रीय अधिवेशन हो रहा था। उस राष्ट्रीय अधिवेशन के अंदर आरजेडी ने एक रेजोल्यूशन पास किया था। रेजोल्यूशन में ये कहा था कि आरजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष को ये पूर्णतः अधिकार होगा कि वो अपने पार्टी का किसी के साथ मर्ज करा सकती है, गठबंधन कर सकती है, उस पार्टी का नाम बदल सकती है, झंडा बदल सकती है और उसके साथ साथ जो उनका चिन्ह है वो भी बदल सकती है। तो उस समय हुआ कि आखिर एकाएक आरजेडी को ये क्या आन पड़ी कि वो इस तरह का रेजोल्यूशन ला रहे हैं आरजेडी के अंदर। इसका मतलब कहीं ना कहीं कुछ सच्चाई है, आरजेडी और JDU का फिर से विलय होने वाला है, खत्म होने वाली है, दोनों पार्टी मिलकर के एक नई पार्टी, नया संविधान, नया सब कुछ बनेगा। तो इस तरह के पुराने जब नए चीज़ें जब खुलती है परत दर परत, लोग पुरानी चीज़ों को भूल जाते हैं कि ऐसी खबरें भी चला करती थी। तो हमारा मकसद है कि आप पुरानी चीज़ों को भी याद रखिए, क्योंकि इतिहास ही आपको आईना दिखाएगा। बने रहिए News Hunters के साथ, हम इतिहास को भी खंगालेंगे, खोखला करेंगे, खोदेंगे, जो आप समझिए। और वर्तमान में तो हम जी ही रहे हैं, वर्तमान में आप News Hunters देख रहे हैं और देखते रहिए वर्तमान से लेकर के भविष्य तक। नमस्कार।